अस्सलाम वालेकुम students, welcome to education world. आज की वीडियो में हम mth101 का लेक्चर नंबर 31 पढ़ेंगे, जिसका टॉपिक है evaluating definite integral by substitution. यानी आपने सब्सटीट्यूशन मेथड से अगर integration करनी है तो वो कैसे करेंगे आप। सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास evaluate definite integral by substitution then use this. जब आपने पहले क्या करना है, जब भी आपको डेफिनेट डेफिनेट इंटीग्रल बेसिकली क्या होता है, जिसके अंदर आपको लिमिट्स दी हुई होती हैं, ठीक है, एक लोअर लिमिट होती है और एक अपर लिमिट होती है। तो आपने क्या करना है कि जो डेफिनेट इंटीग्रल होगा, यानी ये जो फंक्शन है उसको पहले आपने एवेलुएट कर लेना है, ठीक है, पहले उसकी integration आपने कर लेनी है, then उसकी लिमिट्स ए बी जो लिमिट्स होंगी वो आप साइड पे अप्लाई करेंगे। दूसरे पॉइंट में कहा जा रहा है कि first represent definite integral in form, इस फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट करें, और ये जो एफ ऑफ एक्स है उसको हम h of g of x कह सकते हैं, और साथ में जी ऑफ एक्स का अलग से डेरिवेटिव भी लिखा हो। यानी जैसे आप कंपोजिट फंक्शंस पढ़ते हैं ना, एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन है, तो ये जो अंदर वाला फंक्शन होता है ना उसको आप इस तरह से जी ऑफ एक्स की फॉर्म में लिखें, उसका डेरिवेटिव फाइंड करें और वो साथ में लिख लें। फिर आप क्या करें, सब्सटीट्यूशन बनाएं u is equal to g of x, और फिर आप उस यू का डेरिवेटिव लें और इधर से जी का डेरिवेटिव जी डैश हो जाएगा, साथ में डी एक्स। लेकिन अब हमने लिमिट्स जो हैं वो चेंज करनी पड़ेंगी, यानी पहले अगर हम लिमिट्स x की यूज़ कर रहे थे तो अब हमने उसको u की फॉर्म में अगर कन्वर्ट कर लिया है तो u की लिमिट्स फाइंड करनी पड़ेंगी, जो कि कैसे निकालेंगे, जो आपने u late किया होगा ना फंक्शन, उसके अंदर आपने यहाँ पे x की जगह आपने a put कर देना है, x की जो लिमिट a होगी, ठीक है, तो वो u की लिमिट आ गई, और जो ये x की लिमिट b है वो आप पुट करेंगे तो b आ जाएगा। इसको हम अभी अप्लाई करेंगे एग्जांपल में, फिर आपको इसकी अच्छी समझ आ जाएगी, ठीक है। थ्योरी वैसे कभी भी समझ नहीं आती जब तक आप उसे प्रैक्टिस नहीं करते या उसकी एप्लीकेशन नहीं देखते। तो एग्जांपल में मैं इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगी, उसको लिखने का तरीका ये होता है, ठीक है। चलते हैं अपनी एग्जाम्पल की तरफ। इंटीग्रल 0 से 2 तक लिमिट्स हैं x into x square plus one whole power three और साथ में डी एक्स। अब पीछे हमने इसके दो मेथड पढ़े ना, अभी पहले पेज पे जो हमने देखा है टू मेथड से, तो हमने दोनों मेथड से यहाँ पे मैं सॉल्व करके आपको बता दूंगी, तो आपको जो इजी लगे आप वो पेपर के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अब अंदर वाला जो फंक्शन है एक्स स्क्वायर प्लस वन, उसको आप लेट कर लें कि वो यू है, u is equal to x square plus one, साथ ही उसका डेरिवेटिव ले लें, यू का डेरिवेटिव हो जाएगा d u by d x, x square का डेरिवेटिव टू एक्स और वन का जीरो। अब डी यू हमने फाइंड करना है तो डी एक्स यहाँ डिवाइड हो रहा है, वहाँ जाके टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये बन जाएगा टू एक्स डी एक्स। अब क्या करें, इसके अंदर पुट कर दें वैल्यूज़। ये आपने जो लेट किया है फंक्शन, ये आपने u का है ना, तो u पावर थ्री हो जाएगा, तो इंटीग्रल u power three साथ में डी एक्स और x, x D x की वैल्यू निकालनी है आपने, तो x डी एक्स की वैल्यू जब निकालनी है तो टू यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा डी you by two और एक्स डी एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने क्या किया, एक्स डी एक्स की जगह डी यू बाई टू लिख दिया, ठीक है। अब क्या करना है, टू तो कांस्टेंट है, वो वन बाई टू बाहर निकाल लें, अंदर यू क्यूब डी यू रह जाएगा और लिमिट्स हम वही जीरो से टू तक एक्स वाली चलाते आ रहे हैं। अब यू की integration करें, यू पार फोर बाई फोर हो जाएगा, साथ में लिमिट जीरो से टू तक अप्लाई कर दी और यू की जगह वापस क्या करें, पुट कर दें जो आपने लेट किया हुआ था यू को, u is equal to x square plus one, तो यहाँ x square plus one put किया, इसकी पावर फोर ले लें और ये जो फोर था ये मैंने टू के साथ मल्टीप्लाई करके एट कर दिया, बाहर इसकी लिमिट्स आ गई। अब one by eight as it is, आपने यहाँ पे क्या करना है, इसकी पहले अपर लिमिट पुट करनी है टू का square plus one, lower limit put करनी है माइनस यहाँ पे सॉरी जीरो है तो जीरो का स्क्वायर प्लस वन और बाहर होल पावर फोर थी वो वैसे ही लिख दी, टू का स्क्वायर प्लस वन वो फाइव आ जाएगा, माइनस वन करेंगे तो फोर पावर फोर, तो इनको आप जब डिवाइड करते हैं तो आंसर आपके पास आ जाता है सेवेंटी एट। ये मेथड वन था कि जिसमें हमने लिमिट्स जो हैं वो क्या की, हमने integration सारी फाइंड कर ली, एंड पे यू की वापस वैल्यू पुट करने के बाद हमने integration में जो लिमिट्स थी वो एक्स वाली ही यूज़ की। अब मेथड टू के अंदर क्या है कि आपने जब you let किया है ना, u is equal to x square plus one, तो आपने यू की लिमिट्स निकाल लेनी है। इधर एक्स की लोअर लिमिट पुट करें, जो हमने पीछे एक्स की लोअर लिमिट जीरो दी हुई थी ना, और अपर लिमिट हमें टू दी हुई थी, तो हम एक दफ़ा एक्स की लोअर लिमिट जीरो पुट करते हैं, एक दफ़ा उसकी अपर लिमिट टू पुट करते हैं। तो यहाँ जब जीरो पुट करेंगे तो ये आ जाएगा जीरो स्क्वायर प्लस वन, तो यू की लोअर लिमिट आ गई वन, तो अब आप इधर लोअर लिमिट यू की वन लिखते हैं। अपर लिमिट एक्स की टू थी तो टू की यहाँ पुट करेंगे टू स्क्वायर प्लस वन वो फाइव आ जाएगा, तो यू की अपर लिमिट फाइव आ गई, ठीक है। और ये जो एक्सप्रेशन था ना, ये वाला जो हमने यहाँ पे लिखा था वो हमने ले लिया है, ठीक है। आप शुरू से वैसे ही मतलब आपने you put किया और आंसर ये आ गया, यहाँ तक तो समझ आ गई होगी ना आपको, यही वाला एक्सप्रेशन मैं यूज़ कर रही हूँ आगे। अब यू की लिमिट्स हमने चेंज कर दी हैं वन से फाइव तक, अब यहाँ एक्स नहीं है और आपने जब इसको सिंप्लीफाई किया यू पार फोर बाय फोर आया। अब आपको यहाँ पे यू को रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो मेथड था इसमें आप यू की जगह ये ज़ीरो और टू नहीं पुट कर सकते, आपने क्योंकि ये एक्स की लिमिट्स हैं तो यू की जगह वापस एक्स वाली वैल्यू पुट करनी है, फिर लिमिट्स अप्लाई करनी है। लेकिन यहाँ तो हमने लिमिट्स ही यू की निकालनी है ना, यू की जब लिमिट्स निकालनी है तो अब आपको इसे यू की जगह वापस एक्स नहीं पुट करना, आपने डायरेक्ट यू की जगह उसकी upper limit minus lower limit put करके उसको सिंप्लीफाई करना है। आंसर फिर भी वही आया जो हमारा पहले आया था, ठीक है। तो एक मेथड तो ये है कि आप integration सारी कर लें, लिमिट्स चेंज ना करें, वही रहने दें जो क्वेश्चन के अंदर है, और एंड पे बस यू की जगह वापस पुट कर दें एक्स वाली वैल्यू जो आपने लेट की है। और मेथड टू के अंदर क्या है कि आप यू की जगह वापस वैल्यू पुट नहीं करना चाहते तो यू की लिमिट्स फाइंड करें और फिर उसके ज़रिए उसको इवैल्यूएट करें। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, जीरो से पाई बाय फोर तक आपके पास लिमिट्स हैं, cos pi minus x d x function दिया हुआ है। अब इसको मैंने सेकंड मेथड से सॉल्व किया, आप चाहें तो फर्स्ट से भी कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड मेथड से सॉल्व मैंने इस तरह से किया कि ये यू को मैंने लेट कर लिया पाई माइनस एक्स, अब इसकी एक्स की लोअर लिमिट पुट करेंगे और एक दफ़ा एक्स की अपर लिमिट पुट करेंगे। एक्स की लोअर लिमिट पुट करेंगे तो पाई माइनस जीरो पाई आ जाएगा, यानी यू की लोअर लिमिट आ गई पाई, तो मैंने यहाँ पे पाई पुट कर दिया। इसी तरह से अब x की अपर लिमिट हमने यहाँ पे पाई बाय फोर क्योंकि लिखी हुई है तो यहाँ पे पाई बाय फोर पुट कर दिया इस x की जगह।
अब pi minus pi by four आया, four pi minus pi three pi by four LCM लेके आ गया, ठीक है। एलसीएम कैसे लेते हैं, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन होगा ना। डिनोमिनेटर सेम करने के लिए, फोर बनाने के लिए ऊपर नीचे फोर मल्टीप्लाई करेंगे, four pi minus pi three pi by four. और अब फंक्शन के अंदर देखें कॉस, इसकी जगह तो यू आ जाएगा, साथ में डी एक्स की वैल्यू भी पुट करनी है क्योंकि पूरा फंक्शन अब यू की फॉर्म में होना चाहिए, एक्स की फॉर्म में नहीं लिख सकते हम। तो ये जो यू था हमने लेट किया था, इसका डेरिवेटिव ले लें, इसका डेरिवेटिव डी यू आ जाएगा इस साइड पे, पाई का डेरिवेटिव क्या होगा, कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, माइनस एक्स का डेरिवेटिव वन आ जाएगा, ठीक है। और डी एक्स जो यहाँ पे वैसे हम जब इसका डेरिवेटिव करते हैं तो यूँ करते हैं ना, d u by d x is equal to minus one आएगा। तो डी एक्स को मैंने वहाँ जाके वन के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो माइनस वन डी एक्स के साथ मल्टीप्लाई होके माइनस डी एक्स होगा, लेकिन हमें माइनस डी एक्स नहीं चाहिए, हमें प्लस डी एक्स चाहिए। तो आपने माइनस इस साइड पे शिफ्ट कर देना डी यू के साथ, तो हमने यहाँ पे माइनस डी यू लिख दिया डी एक्स की जगह। माइनस आप बाहर निकाल लें, अंदर कॉज यू डी यू बचेगा और यू की लिमिट्स भी लगा दी हुई हैं हमने साथ। अब कॉस की जब आप integration करते हैं तो वो साइन आती है, ठीक है। और पाई और थ्री पाई बाय फोर आपने लिमिट्स अप्लाई की, माइनस बाहर वैसे ही है, एक दफ़ा अपर लिमिट you की जगह पुट कर दें, माइनस लगा के लोअर लिमिट पुट कर दें। अपर लिमिट पुट करके थ्री पाई बाय फोर जब आप साइन लेते हैं तो one by under root two आता है, और साइन पाई लेंगे तो वो जीरो आएगा। तो फाइनल आंसर हमारा आ गया minus one by under root two. उसके बाद approximation by Riemann sum. Riemann sum क्या होता है, ये नीचे जो एक्सप्रेशन आपको नजर आ रहा है ना, पीछे हमने इंटीग्रल के इंट्रोडक्शन में पढ़ा था कि जब हम सिग्मा और लिमिट दोनों साथ में लगाते हैं तो वो इंटीग्रल बन जाता है। तो उसमें जो सिग्मा वाला एक्सप्रेशन था, ये जैसे sigma f of x delta x है, तो इससे हम कहते हैं राइमन सम। ये एमसीक्यू में अक्सर पूछा जाता है। इसे हम यूज़ करते हैं जब हमने अप्रॉक्सीमेट एरिया फाइंड करना हो। फिर जब हम इसके साथ लिमिट लगाते हैं तो वो इंटीग्रल बन जाता है। तो वो कहते हैं कि अगर आप लिमिट नहीं लगाना चाहते तो फिर ये जो अप्रॉक्सीमेशन है ज़्यादा इक्वल होती है, ज़्यादा नियर होगी, ज़्यादा करीब होगी इक्वल टू डेफिनेट इंटीग्रल। अच्छा जी, ये पहला हमारा छोटा सा था थर्टी वन लेक्चर, तो थर्टी टू भी हम इसी वीडियो के अंदर कर लेते हैं, दोनों लेक्चर्स एक साथ ही। लेक्चर नंबर थर्टी टू का टॉपिक है secondfundamentaltheoremofcalculus, यानी कैलकुलस का जो secondfundamentaltheorem है वो हमने इसके अंदर पढ़ना है। तो पहले हमें थोड़ी सी यहाँ पे डमी वेरिएबल की डेफिनेशन देख लेते हैं कि डमी वेरिएबल क्या होता है। If you change letter for variable of integration but don't change limits, हम लेटर चेंज कर दें लेकिन लिमिट्स चेंज ना करें। जैसे पीछे हमने किया था, एक्स की जगह हमने यू लिख दिया था लेकिन लिमिट्स हम अगर चेंज नहीं करते तो जो यू है ना वो एज अ डमी वेरिएबल यहाँ पे हम उसको शो करेंगे, ठीक है। जैसे integration है ए से बी तक f of x d x, आप एक्स की जगह टी भी लिख सकते हैं तो वो f of t d t हो जाएगा, उसकी जगह वाई भी लिख सकते हैं f of y d y हो जाएगा, यू भी लिख सकते हैं f of u d u हो जाएगा। देखें फंक्शन में हमने वेरिएबल चेंज कर दिया लेकिन लिमिट्स चेंज नहीं की, ये भी ए टू बी है, ये भी ए टू बी है, लिमिट सेम है। तो ऐसे जो नंबर्स हैं ना जैसे एक्स टी वाई यू, ये सारे लेटर्स जो हैं ये क्या हैं, डमी वेरिएबल्स हैं, यानी ये सिर्फ रिप्रेजेंटेशन के लिए हैं।
जैसे नीचे एग्जांपल देखें, एक्स स्क्वायर डी एक्स है और इसकी integration 1 से 2 तक आपने लिमिट्स लगा के करनी है, तो एक्स स्क्वायर की integration हो जाएगी एक्स क्यूब बाई थ्री, ठीक है, साथ में इसकी लिमिट्स पुट कर दें 2 1, अपर लिमिट पुट करेंगे 2 का cube over 3 minus lower limit put करेंगे 1 का क्यूब ओवर 3, तो eight by three minus one by three ये सेवन बाई थ्री आ गया। इसी तरह से अगर आप एक्स की जगह डमी वेरिएबल यूज़ कर लेते हैं टी, तो ये टी स्क्वायर हो जाएगा, लिमिट्स देखें सेम है, तो टी क्यूब बाई थ्री इसको भी जब आप इवेलुएट करेंगे तो आंसर सेम आएगा। और अगर आप एक्स की जगह you put कर देते हैं या वाई पुट कर देते हैं तो वाई स्क्वायर और वेरिएबल्स की जो लिमिट है वो 1 से 2 तक सेम है, तो वाई स्क्वायर की integration y cube by three हो जाएगी। और जब आपने यहाँ पे लिमिट्स अप्लाई की हैं 1 से 2 तक, तो अपर लिमिट पुट करें, माइनस लगा के लोअर लिमिट पुट करें, तो आंसर आपका सेम आ रहा है। तो देखिए फाइनल आंसर पे हमारे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा अगर हम वेरिएबल में जो लेटर्स हैं वो चेंज कर दें तो। शर्त यह है कि लिमिट चेंज नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट है definite integral with variable upper limit, के अगर ऐसा आपके पास इंटीग्रल आ जाए जिसमें अपर लिमिट में वेरिएबल आ रहा है, ठीक है, एक्स आ रहा है, अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस किए हैं उसमें कांस्टेंट होती थी लोअर लिमिट भी और अपर लिमिट भी, अगर अपर लिमिट में वेरिएबल आता है फिर हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं। देखें जी, integration 2 से एक्स तक है, टी स्क्वायर डी टी है, तो टी स्क्वायर की integration जब आप करेंगे तो वो टी क्यूब बाई थ्री हो जाएगा, क्योंकि integration में क्या होता है प्लस वन करना होता है और उसी सेम पावर के साथ हम डिवाइड कर देते हैं, तो two plus one three by three आ गया। अब आपने लिमिट्स पुट कर दी, lower limit 2 upper limit x, जब आप अपर लिमिट पुट करेंगे तो वो एक्स क्यूब बाई थ्री हो जाएगा, इसकी जगह एक्स पुट कर दें, माइनस लोअर लिमिट पुट करेंगे तो वो टू क्यूब बाई थ्री हो जाएगा, तो वो एट बाई थ्री आ जाता है। तो ये जो आंसर आया हमारा ये एक्स की फॉर्म में आ गया ना, तो यहाँ से हम कह सकते हैं the result is a function of x, कि जब आपके पास इंटीग्रल ऐसा हो कि अपर लिमिट में वेरिएबल आ रहा हो तो हमेशा आपका आंसर जो है वो फंक्शन ऑफ एक्स होगा, ठीक है, अगर एक्स अपर लिमिट में आ रहा है तो। Second fundamentaltheoremofcalculus, इसके अब, अ, जो हमारा मेन टॉपिक है इस लेक्चर का उसकी तरफ चलते हैं। If integrand is continuous, integrand का मतलब है जिसकी integration कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे टी स्क्वायर की integration करनी है ना, तो टी स्क्वायर हमारा इंटीग्रेंड है। Then the derivative of a definite integral with respect to its upper limit is equal to integrand evaluated at upper limit. जैसे यहाँ पे हमने integration की, ठीक है, साथ ही आप क्या करें इसका डेरिवेटिव ले लें, टी स्क्वायर की आपने integration की और इसका जो आंसर आया है उसका आप डेरिवेटिव ले लें, ठीक है, डेरिवेटिव लेंगे तो वो आपके पास एक्स स्क्वायर आंसर आएगा। तो यहाँ से हमें ये पता चल रहा है कि जो फंक्शन आपके पास दिया हुआ था जब अपर लिमिट में वेरिएबल है, साथ ही अगर आप इसका डेरिवेटिव ले लेते हैं तो इसका आंसर ये आएगा, ये यहाँ पे पुट कर दें और एक्स स्क्वायर, ठीक है, फंक्शन ऑफ एक्स आएगा और पावर वही सेम रहेगी।
The derivative of a function representing the area under curve of another continuous function f is equal to the function of a given interval. यानी आप इस तरह से integration कर रहे हैं, ठीक है, अपर लिमिट x है, साथ में फंक्शन दिया हुआ है और साथ ही integration के साथ ही आप डेरिवेटिव ले लेते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि integration और डेरिवेटिव एक दूसरे का रेसिप्रोकल है, एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देते हैं, तो वही फंक्शन हमारे पास आंसर आ जाता है, लेकिन वेरिएबल चेंज होकर वो वाला आ जाएगा जो ऊपर दिया होगा। जैसे यहाँ तो टी था लेकिन ऊपर एक्स दिया हुआ था, तो आंसर हमारा एफ ऑफ टी नहीं आएगा, एफ ऑफ एक्स आएगा। अब एग्जाम्पल कर लेते हैं, देखें एफ ऑफ एक्स अगर एक्स क्यूब है, कॉन्टीन्यूस है और आपने इसको इवेलुएट करना है integration 1 से एक्स तक t cube d t to check validity of second fundamentaltheoremofcalculus. Second fundamentaltheoremofcalculus क्या कहता है कि integration है तो साथ ही डेरिवेटिव ले लें, आंसर वही फंक्शन आ जाएगा। तो अब इसको हमने प्रूव करना है, हमने उसकी, अ, स्टेटमेंट लिखी secondfundamentaltheoremofcalculus की। अब अंदर ए से एक्स तक हमने इसकी लिमिट्स जो हमें दी हुई हैं 1 से एक्स तक वो हमने पुट की, और एफ ऑफ टी की जगह हमें टी का फंक्शन टी क्यूब दिया हुआ है वो हमने पुट कर दिया। टी की integration करेंगे 3 प्लस 1 4 ओवर 4 आ जाएगा, बाहर लिमिट्स लगा दें 1 से 4 तक और बाहर डेरिवेटिव हमने वैसे ही लिख दिया। अपर लिमिट पुट करेंगे x power four by four minus lower limit put करेंगे तो 1 पावर फोर बाई फोर, और अब इसका आपने डेरिवेटिव लेना है, ठीक है। लेकिन पहले हम क्या करते हैं, इधर से एलसीएम ले लेते हैं, या एलसीएम नहीं तो आप ऐसा करें कि इसको बाहर निकाल लें 4 को जो नीचे कॉमन आ रहा है, ठीक है, वो 1 बाय फोर हम कॉमन ले लें, एलसीएम लेंगे तब भी वैसे ही रहेगा। अंदर बचता है x four minus one, x power four minus one बचेगा और उसका आपने डेरिवेटिव लेना है। तो एक्स पावर फोर का derivative four x power side पे आके मल्टीप्लाई हुई और पावर में से 1 माइनस करेंगे तो 3 रह जाएगा, माइनस वन कॉन्स्टेंट है उसका डेरिवेटिव 0 हो जाएगा। अब 4 और 4 यहाँ से कैंसिल हो गए इन दोनों में, ठीक है, यहाँ से 4 और 4 कट कर दें तो एक्स क्यूब आंसर आ गया। अब जो हमारा ओरिजिनल फंक्शन था वो भी तो टी क्यूब ही था ना, तो हमारे पास एक्स क्यूब आ गया। जैसे भी मैंने पीछे आपको बताया था कि जब हम इसको इवैल्यूएट करेंगे तो क्या होना चाहिए, टी की जगह आप ये एक्स पुट कर देंगे, पावर वही सेम रहेगी, ठीक है, और integration डेरिवेशन ख़त्म हो जाती है। तो हमारा वही आंसर आ गया एक्स क्यूब जो कि फंक्शन ऑफ एक्स है। उसके बाद existence of anti derivative of continuous function. Can आपने अगर कॉन्टीन्यूस फंक्शन को यूज़ करते हुए उसका एंटी डेरिवेटिव फाइंड करना है तो फिर क्या करते हैं, देखें जी, फंक्शन है टी की फॉर्म में, साथ में लिमिट्स ए से एक्स तक दी हुई है integration की और साथ ही डेरिवेटिव ले लिया, तो हमने अभी पढ़ा है कि वो फंक्शन ऑफ एक्स आता है, ठीक है। ये हमें क्या बताता है कि कैपिटल एफ ऑफ एक्स जो है वो इक्वल होगा a x f of t d t is an anti derivative of f on I. यानी जब आप इसकी integration करेंगे तो capital F of x answer आएगा, उसका आप अगेन डेरिवेटिव लेंगे तो वो स्मॉल एफ ऑफ एक्स आ जाएगा, ठीक है। So every continuous function on an interval has an anti derivative on that interval. ये आपने पॉइंट याद रखना है कि जब एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन हो आपके पास ऑन एन इंटरवल तो उसका एंटी डेरिवेटिव भी लाजमी होता है उस इंटरवल के अंदर।
लास्ट एग्जांपल है वन से थ्री तक लिमिट्स हैं, one over x d x है। अब देखें जी फंक्शन कॉन्टीन्यूस है, कहाँ से कहाँ तक, वन से थ्री तक, वन से थ्री तक लिमिट्स दी हैं, and, and is also integrable. अब secondfundamentaltheorem के अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे कि अगर हम थ्री को रिप्लेस कर दें एक्स के साथ तो ये लिमिट्स वन से एक्स तक बन जाएंगी, साथ में वन ओवर एक्स की जगह हम वन ओवर टी लिख दें और डी टी लगा दें। तो अब हम जब इसको इवेलुएट करेंगे, ठीक है, वन से एक्स तक वन ओवर डी टी, तो इसको जब हमने इवेलुएट करना है one over d t, sorry ये one over t d t, ये वाला फंक्शन हमने लिखा है, ठीक है। जब हमने इसको इवेलुएट करना है तो हम अगर इस फंक्शन को देखें तो पहले हम अपर लिमिट पुट करेंगे फंक्शन के अंदर, माइनस लगा के लोअर लिमिट पुट करेंगे। अपर लिमिट थ्री है, लोअर लिमिट वन है, तो वो हमने थ्री माइनस वन कर दी। अब ये जो एफ ऑफ थ्री है हम इसको लिख सकते हैं कि ये वन से थ्री तक one over t d t की लिमिट है, और एफ ऑफ वन का मतलब है कि वन से वन तक one over t d t की लिमिट है, क्योंकि ये अपर लिमिट है ना, तो थ्री ऊपर आ जाएगा और लोअर लिमिट वही रहेगी जो यहाँ पे है वन, और यहाँ पे लोअर लिमिट यही रहेगी जो यहाँ है, और ये जो वन दिया हुआ है ये हम अपर लिमिट पे पुट कर देते हैं। तो इसको अगर हम कंबाइन करके लिखें तो हम यूँ भी लिख सकते हैं, क्योंकि वन से थ्री तक और वन से वन तक, तो वन से वन तक वो वन से थ्री के अंदर ही आ रहा है ना, इंटरवल के अंदर, तो हम उसको यूँ भी लिख सकते हैं वन से three one over t d t. It defines a function in terms of integral.